बेटा इस दफ़ा तुम नहीं बचोगे मेरे से, मैं बदले गिन गिन के उतारूंगा तुम्हारे, तुम देखना।
गौर से देखें इस शख्स को, ये चीज़ें चीज़ें बीच करता है।
हाँ तो भाई आज की वीडियो में जो बिल्ड बनाने लगे हैं ये कितने की है मैं भूल ही गया हूँ, साढ़े चार पाँच लाख रुपए की है, बस बाद में बता देंगे कितने की है। लेकिन बिल्ड के अंदर हम लगा रहे हैं रॉक स्ट्रिक thirty eighty i seven thirteen generation Z six ninety ninety सब कुछ है इसके अंदर। और ये जो pc build है ये स्माइलो के नाम से पेज है एक भाई का, इन भाई का, इन भाई का। तो ये स्माइलो गेमिंग के नाम से भी करते हैं, फे, फेसबुक पे करते हैं, पेज है, ग्रुप है, सब कुछ है। ये उनकी बिल्ड है, वो भी वीलॉग बना रहे हैं, हम भी बना रहे हैं। तो let's go to the video. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नुमान खालिद और आप देख रहे हैं daddu charger gaming store, daddu charger की यूट्यूब वीडियो। तो आज की वीडियो में ये जो बिल्ड बन रही है ये आई सेवन थर्टीन जनरेशन की है, thirty eighty ROG Strix brand new each and everything. वो देखो फारक बंदा आ गया है, शक्ल पे लगाओ इस लानती की <laughs> चेक करो,
क्या चेक करिए,
ये मालिक मालिक हूँ इस दुकान का।
ये स्कैमर है। आए माले अच्छा मारूंगे मैं चंडे इधर से ना मुंह फिर जाएगी। तो इस बिल्ड को भी कंप्लीट करते हैं, बिल्ड का सीक्वेंस शुरू करते हैं क्योंकि बिल्ड का फिर हमने प्रॉपर व्लॉग बनाना है बनाने का। तो चलो भाई आगे काम शुरू करते हैं, let's go. तो स्पेक्स की बात करते हैं, सबसे पहले आई सेवन थर्टीन सेवन हंड्रेड के हम इसमें लगा रहे हैं, जिसकी प्राइस इस टाइम मार्केट प्राइस वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी फाइव के के दरमियान है। कंफर्म प्राइसेस जो है ना व्हाट्सअप नंबर दे देता हूँ, आप पूछ लिया करें, रोज़ चेंज हो जाती हैं। राइट now आज की प्राइस एक लाख बाईस हज़ार रुपये है। Z six ninety WiFi D D R four तकरीबन fifty eight to sixty thousand का मदरबोर्ड है। ये डी डी आर फोर वाला है, डी डी आर फाइव नहीं है, लेकिन असूस प्राइम वाईफाई वाला है। और इसमें जो विदाउट वाईफाई है वो फिफ्टी फाइव तक आता है। थर्टी एटी बारह जी बी वाला वेरिएंट है ये रॉक स्ट्रिक्स का, और ये बारह जी बी वाला वेरिएंट इस टाइम जो है ना दो लाख पच्चीस से दो लाख तीस हज़ार के दरमियान आपको मिल जाएगा, और बिल्ड के साथ डिस्काउंट भी हो जाएगा क्योंकि ये बारह जी बी वेरिएंट है, दस जी बी वाला नहीं है। दस जी बी वाला थोड़ा सा सस्ता होता है, ये थर्टी एटी टी के ऑलमोस्ट इक्वल इक्वल आ जाता है परफॉर्मेंस में। फिर उसके बाद आ जाती है भाई रैम छत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ बत्तीस जी बी, सोलह की दो स्टिक्स हैं, एस एल एडिशन है लेटेस्ट वाला, थर्टी फोर थाउजेंड इसकी रिटेल है। एंड इसके साथ nine eighty pro one T B हम लगा के दे रहे हैं जिसकी थर्टी फोर थाउजेंड रिटेल है। और ये वाली जो एन वी एम ई है ये सात हज़ार एम बी स्पीड के साथ आती है, जेन फोर पॉइंट ज़ीरो इसकी जो है सॉकेट है। डीप कूल की एट फिफ्टी लगा रहे हैं, थर्टी थाउजेंड की रिटेल की ये सप्लाई है, एटी प्लस गोल्ड है एंड फुल मॉड्यूलर सप्लाई होती है, क्वालिटी बहुत अच्छी है, इजीली थर्टी नाइन्टी को हैंडल कर लेती है। और हाँ, जो कूलर लगा रहे हैं ये एल एस सीरीज़ का है, डीप कूल का, हाई परफॉर्मेंस कूलर है, थ्री सिक्सटी एम एल, और इसकी जो रिटेल है thirty two, thirty one, thirty two thousand है। लेकिन अगेन जब आप बिल्ड फाइनल करेंगे तो मुझसे प्राइसेस ज़रूर कंफर्म कीजिएगा, समटाइम डिस्काउंट हो जाता है, समटाइम महंगा दे देते हैं, समटाइम चीप देते हैं, तो डिफरेंट है हर चीज़ में। खैर तो अभी इसको बिल्ड शुरू करते हैं क्योंकि भाई भी वेट कर रहे हैं, उन्होंने भी व्लॉग करना है, हमने भी करना है। अब इनको चीज़ों को खोलते हैं और आगे चलते हैं। चलो अच्छा, तो ये बिल्ड हम रेडी करने लगे हैं। सबसे पहले इसमें प्रोसेसर लगाएंगे हम, ठीक है। प्रोसेसर इसमें तेरह छः सौ, तेरह सात सौ के जो आपको बताया था, आई सेवन थर्टीन जनरेशन है। और इस दफ़ा इन्होंने कोर और थ्रेड इसके मज़ीद बढ़ा दिए हैं। लास्ट टाइम जो इसके कोर थे वो बारह कोर थे, इस दफ़ा इन्होंने चौदह, I think चौदह कोर कर दिए हैं, बाईस थ्रेड कर दिए हैं। और परफॉर्मेंस जो है गेमिंग में स्पेशली I nine से भी जो है ना ज़्यादा होगी, I nine twelve से थोड़ी सी बेटर या उसके बराबर कह लो, और पैसों में कम।
इंटेल वाला हमेशा अपनी पुरानी जनरेशन की मार देता है भाई साहब, हम क्या कर सकते हैं। ये लग गया। रैम हम सोलह जी बी वाले लगा रहे हैं, कॉर्सर वेंजेंस वन जजेंस, और ये सोलह जी बी की दो हैं। ये आ गई यहाँ पे। ये मेन जगह है जहाँ पे फर्स्ट जेन फोर की N V M E supported है। इसमें वैसे दो और भी लगती हैं, टोटल तीन लगती हैं, तो आप बाद में दो और भी लगा सकते हो। यहाँ पे लगेगी यूँ करके, और ये हमेशा फर्स्ट स्लॉट पे आपने लगानी है, सेकंड या थर्ड पे नहीं लगानी क्योंकि ये मेन स्लॉट होती है। इसका कह लो कि प्रोसेसर के साथ ज़रा ज़्यादा लिंक है, उसके फुफ्फा की पुत्र है, इसका लिंक थोड़ा सा ज़्यादा आता है। ठीक हो गया। और फिर इसके साथ ये जो है ना, इसके लाजमी उतारना ही है, ये पीलिंग है, थर्मल पैड होता है ये। और ये भी देख लेना कि जैसे उतारा था वैसे ही लगे, पुट्ठा सीधा नहीं लगा देना, यूँ उतारा था हमने। यार ये बोर्ड हमने रेडी कर दिया है क्योंकि अब इसको हमने केस में लगाना है, इससे पहले सप्लाई लगानी है। तो ये केस है डायनामिक मिड रेंज का और मिड टावर है, मिड टावर, ठीक है। शीशे वीशे हम उतार लेते हैं, दो मिनट रुक जाना, एक काम काट लेना यार आप, हमारी तो चली जाएगी, आपकी काटनी पड़ेगी। फ़ैन हमें पहले लगाने पड़ेंगे क्योंकि फ़ैन लगाने के बाद फिर बोर्ड थोड़ा इशू करता है, तो हम फ़ैन पहले अटैच कर लेते हैं, काम आसान हो जाता है थोड़ा सा। यहाँ पे लगेंगे तीन इस जगह पे, एक दो, और यहाँ पे लग जाएगा तीन। यहाँ तीन लग जाएंगे और उसके बाद इधर नीचे तीन लग जाएंगे, ऊपर आपका आ जाएगा कूलर, फिर यहाँ पे बोर्ड लगा के हम इसको कंप्लीट कर देंगे। अब ज़रा मैं फ़ैन वैन अटैच कर लेता हूँ, फिर आगे वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। अच्छा तो अब फ़ैन हमने लगा लिए थे, एक आधा फ़ैन मैंने नहीं लगाया क्योंकि वायर्स बाद में इशू करती हैं अंदर घुसने में, तो हमने मदरबोर्ड को मैं टाइट कर लेता हूँ, फिर हम इसके ऊपर ये लिक्विड कूलर मैंने बना लिया सारा, ये लिक्विड कूलर हमने बना लिया है, इसको हम यूँ करके इस जगह पे लगाएंगे, ठीक है, ये अंदर लग जाएगा। पहले उसको कंप्लीट करना होता है, रख के देखना पड़ता है कि कहाँ कहाँ जो है उसकी स्पेस बन रही है, उसके बाद फिर हम उसको पूरा अटैच करते हैं साथ। तो ये आ गया मदरबोर्ड का प्रोसेसर वगैरह ऑलरेडी लगा हुआ है इसके अंदर, और मदरबोर्ड टाइट करना है। बाकी आर जी बी हेडर वगैरह इसमें हैं, दो दो आर जी बी हेडर हैं, तो बत्तियाँ बत्तियाँ भी सिंक कर देंगे सारी, ताकि जो लाइटिंग का है ना वो सेट हो जाए बिल्कुल, ठीक है। बस मदरबोर्ड लग गया है। अब अगला काम है हमारा सप्लाई। सप्लाई अभी तक खोली नहीं है हमने पूरी, अनबॉक्स हमने कर ली थी चीज़ें क्योंकि भाई ने वो वीडियो शॉर्ट बनानी थी, अनबॉक्स सारी चीज़ें हुई हुई हैं, बस हमने उस चीज़ को लगाना है अब इसके अंदर। चलें भाई। अच्छा तो ये इसके अंदर मॉड्यूलर में पहले हम तारे वारे लगा लेते हैं, उसकी वजह ये है कि बाद में फिर लगती नहीं है सप्लाई जब छुपी होती है। तो ये आ गई एक और ये इसकी आ गई दूसरी, और लग क्यों नहीं रही भाई ये, ठीक है। ज़रूरी ज़रूरी तारें इसमें लगा लेंगे क्योंकि थर्टी एटी लगाना है तो उसमें एट पिन की जो है ना I think दो या तीन लगती हैं, देख लेते हैं कितनी लगती हैं। तो ये आ गया, ये सीपीयू की है और सीपीयू के बाद हम लगाएंगे जीपीयू। ये तार भी इसकी इधर लग जाएगी जीपीयू पे। हाँ, फिर हमने मोलेक्स और साटा भी लगानी है क्योंकि फ़ैन वैन लगते हैं तो साटा भी लगेगी भाई। हार्ड ड्राइव तो नहीं है इसके अंदर, सीधी सीधी एन वी एम ई है वन टी बी की, तो हार्ड ड्राइव वाला सीन है ही नहीं। अच्छा, साटा हम लगा रहे हैं इसमें एक ही, क्योंकि एक आधी हार्ड ड्राइव ऐड करनी होगी या दो, तो इसके अंदर ही लग जाएंगी सारी। और जो सी पी यू की है वो हमें लगानी पड़ेंगी दो, क्योंकि इसमें एक एट पिन लगती है और एक उसके बाद फोर पिन लगती है, तो सी पी यू की दोनों लगा देते हैं। ये तारें तक मैं कंप्लीट हो चुकी हैं। अब मैं सप्लाई को ज़रा पीछे रखता हूँ। सप्लाई इसके बेसिकली इधर आती है इस जगह पे, और यहाँ से वायर सारी आगे चली जाएंगी, पीछे इस जगह पे वायर सारी छुप जाएंगी, और हार्ड ड्राइव इसकी यहाँ पे लगती है। यहाँ पे लग के आप इधर से तारें पीछे से निकाल के अटैच कर लोगे ईजीली। हाँ, तो ग्राफिक कार्ड आ गया, रॉक स्ट्रिक्स थर्टी एटी ओ सी बारह जी बी वाला एडिशन है, ठीक है, ये आठ जी बी वाला दस जी बी वाला नहीं है। तो इसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। पहले हमने एक दफ़ा वैसे खोला हुआ है, इसमें ये ट्रिपल एट पिन लगते हैं, मैं यही चेक करना चाह रहा था इसमें कितने लगते हैं। और बहुत प्रीमियम एडिशन है, हल्के फुल्के शापर शुपर बाद उतारेंगे इसके, फिलहाल लगे रहें। और साथ इसके बड़े मज़े की चीज़ मिली है, ये स्केल प्लस की चैन है, ये हम भाई को दे देंगे। बस
शुक्र है पहली दफा, वरना तो विच ही होता है ये।
भाई सामने यार छुपा नहीं सकता ना यार, अगर ये ना होते तो विच कर लेते।
शक्ल से देख, शक्ल इसकी देखो सारे,
गोई गोली हर जगह पे हैं बेटा, इस दफ़ा तुम नहीं बचोगे मेरे से, मैं बदले गिन गिन के उतारूंगा तुम्हारे, तुम देखना।
गौर से देखें इस शख्स को, ये चीजें चीजें बीच करता है।
मैं नहीं करता विच भाई, सबको दी है मैंने, ये हम शुगर लगाते हैं। वो हम पहले छोटे होते थे विच कर लेते थे छोटे में, तब नया नया शौक था, नई नई चीज़ें खुलती थी, मैं कहता था विच करो। मैं स्टिकर विकर रख लेता था पहले डब्बों से निकाल के। हाँ इतने ढेर हो गए, अब क्या करें। और वो मज़े के बाद वो कस्टमर की बिल्ड्स पे यूज़ हुए हैं, मैंने खुद एक भी नहीं यूज़ किया, किसी को इधर लगा दिया, किसी को फ़ैन पे लगा दिया, मैं अपने लिए नहीं यूज़ करता। और वो वीडियो में सबूत है, इससे पहले कि तुम बकवास करो। अच्छा ये लग गई केबल इसकी एक, फिर हमने एक और चीज़ लगानी है, वो हमने कहाँ रखी है, क्योंकि फ़ैन जो है वो full A R G B P W M है, तो उनके ये कंट्रोलर लगाने पड़ते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए। फ़ैन की सारी वायर्स को अटैच करना पड़ेगा कंट्रोलर के साथ और वो कंट्रोलर मदरबोर्ड से अटैच हो जाएगा। तो जो फ़ैन की स्पीड है, भाई भी पूछ रहे थे कि शोर ना हो फैंस का, तो बेसिकली शोर को कंट्रोल करने के लिए ये कंट्रोलर लगता है। ये सारा कंट्रोलर हम इसी के अंदर लगा रहे हैं और इसके साथ हमारे पास ए आर जी बी कंट्रोलर भी है, तो ए आर जी बी बत्तियाँ भी सारी इसी से कंट्रोल होंगी और मदरबोर्ड से सिंक कर देंगे तो आर्मरी क्रेट से ना सारा कंट्रोल हो जाएगा ए टू जी। तो अब आगे इसकी मैं सप्लाई लगा लूँ क्योंकि वो मेन है, फिर कूलर लगाते हैं, फिर बिल्ड कंप्लीट होते हुए ही आपको जो है ना एक ही दफ़ा दिखाते हैं। हाँ तो भाई बड़ी खज्जल हवारी के बाद बिल्ड हो गई है कंप्लीट। इसने थोड़ा सा वो गिशमिश हो गई थी तारों की, दोबारा इसने खोलनी पड़ेगी मुझे, बट बिल्ड कंप्लीट कर दी है। बस अब कार्ड लगाना है फाइनल में, बट कार्ड के ऊपर से भाई साहब ये हमने पहले उतारने ही उतारने हैं, क्योंकि ये अगर नहीं उतारेंगे तो मोस्टली लोग नहीं उतारते भाई, ये चिपक भी जाते हैं, इसको उतार दिया करें, ये बाद में फिर ये चीज़ें नहीं उतरती। ये आ गई इसकी पूरी जो ये ब्रश्ड एरिया है ना, इसके ऊपर ये चढ़ी हुई होती है, इवन के यहाँ पे भी है, इस जगह पे भी। आय हाय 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 हाय, इसको लगा रहने देते हैं, प्लास्टिक प्रोटेक्शन बेहतर रहती है, बट यहाँ वाली जो है हम उतार देते हैं। इसको उतार दिया करें, ये गर्म होके चिपक जाते हैं, फिर बाद में ये उतरते नहीं हैं, उल्टा ही गंद हो जाता है। अंदर लगा हुआ स्क्रैच तो पड़ना नहीं है, तो प्रोटेक्शन उतार दो आप। ओके, तो ये कार्ड को हमने उतार उतूर के कर लिया है खाली खुली। कार्ड में लगा देता हूँ, ठीक है, मेन लुक की कार्ड से आनी है भाई, सारी जान में जान डल जाएगी बिल्ड की। अब इसमें एक चीज़ रह गई है, जो मेन वायर्स हमने लगानी है उसकी ग्राफिक कार्ड की, तो ये ग्राफिक कार्ड की तारें हम निकालेंगे, ये वाली इस जगह से इधर से निकालेंगे। अब इस इन कार्डों को और फिट बनाने के लिए मोडेड केबल्स आती हैं आरजीबी, वो भी इतनी महंगी हैं, वो इन केबलों को आगे लग के ना वो इधर लग जाती हैं, वो फिर और ख़र्चा है।
अच्छा आठ जीबी वाली केबल
आरजीबी वाली केबल्स, वो फिर वही लुक में जितना कहेंगे उतना लगेगा भाई। हाँ तो भाई बिल्ड जो है कंप्लीट हो चुकी है। टोटल कॉस्ट तकरीबन पाँच लाख के आसपास आ चुकी है इसके ऊपर, क्योंकि जो दो लाख बीस हज़ार का सिर्फ कार्ड था, साठ हज़ार रुपये का मदरबोर्ड था, रैम्स थी पैंतीस हज़ार रुपये की, ये फैंस इन्होंने बाद में ऐड करवाए हैं सोलह हज़ार, साढ़े सत्रह हज़ार रुपये की दो किट्स हैं, साढ़े आठ हज़ार रुपये की किट है, एस टी वन ट्वेंटी लियानली के फैंस हैं, और डीप कूल की जो सप्लाई है वो तीस बत्तीस हज़ार रुपये की ये भी है, फिर कूलर है बत्तीस हज़ार रुपये का, केस है थर्टी फाइव थाउजेंड का तो सिर्फ केस है। तो सारी कॉस्ट तकरीबन इनको पाँच लाख के आसपास पड़ चुकी हुई है। तो अगर आपने भी इस तरह की बिल्ड बनानी है तो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको रिप्लाई आ जाएगा विद इन ट्वेंटी फोर आवर, जल्दी भी आ जाता है समटाइम लड़का आपको रिप्लाई कर देगा फ़ौरन से, और जो भी बिल्ड होगी उसको हम फाइनल कर लेंगे और यहाँ पे वीडियो भी बना लेंगे अगर आपके पास टाइम हो, क्योंकि भाई वीडियो बनाने में टाइम लगता है, तो आप जब भी वीडियो के माइंड से आए ना तो समझे चार पाँच घंटे लग जाएंगे। भाई से पूछो कितना भाई लग गए, चार पाँच घंटे लग ही गए मेरे ख्याल से।
तो आपने भी अगर बिल्ड बनाने तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो बस आज के मतलब काफ़ी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Okay tata bye bye, good night. अब ऐसी गुड नाइट होगी, अल्लाह हाफिज़। बंद करो ये वेले।
Please subscribe to my YouTube channel. Whatever. Okay, thank you.